Dosto Aaj ham baat karenge ki aap kaise check karenge ki aapke computer mein kaun sa graphics card laga hua hai, यानी कि ग्राफिक्स का डिटेल आप कैसे चेक करेंगे। दोस्तों यदि आपके कंप्यूटर का डिस्प्ले ख़राब हो गया है तो आपको ये जानना जरूरी है कि आपके कंप्यूटर में कौन सा ग्राफिक्स लगा हुआ है, तभी आप जो है डिस्प्ले प्रॉब्लम को फिक्स कर पाएंगे। तो जानने के लिए आपको करना क्या है दोस्तों कि विंडोज are को प्रेस करना है तो रन का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको टाइप करना है D X D I A G, ये लिख के आपको करना क्या है दोस्तों, एंटर कर देना है। तो उसके बाद थोड़ा सा वेट करना है तो एक बॉक्स अभी ओपन हो जाएगा। देख सकते हैं दोस्तों ओपन हो गया है। तो यहाँ पे सेकेंड नंबर में आपको क्लिक करना है डिस्प्ले में। तो डिस्प्ले में आप जैसा ही क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे सारा डिटेल दिखा देगा। जैसे यहाँ पे दिखा रहा नेम में Intel R H D graphics five two zero, यानी कि इस कंपनी का इंटेल का मेरे में एच डी ग्राफिक्स यहाँ पे इंस्टॉल है, यानी कि लगा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैन्युफैक्चर में इंटेल दिखा रहा है, यानी कि इंटेल कंपनी का लगा हुआ है, और यहाँ पे ग्राफिक्स का सारा डिटेल दे दिया। उसी तरह यहाँ पे देखिए इन, इंटरनल यहाँ पे लिखा हुआ है, इंटरनल मतलब इंटीग्रेटेड, मेरे में इनबिल्ड पहले से ये है लगा हुआ है। अलग से भी आप लगा सकते हो, उसको डेडिकेटेड बोलते हैं, जिसको एक्सटर्नल भी बोलते हैं, अलग से लगा सकते हैं। तो यहाँ पे दिखा रहा है चार हज़ार एक सौ चौंसठ एम बी, लगभग चार जी बी का यहाँ पे लगा हुआ है। तो यहाँ पे नीचे ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे और भी डिटेल सामने खुल के आ जाएगा, आप एक एक करके पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे ये जानकारी आपको मिल गया और इधर ड्राइवर का जानकारी दे दिया ग्राफिक्स का कि कौन सा ड्राइवर इंस्टॉल है। तो ये जानकारी इसलिए ज़रूरी है कि कौन सा ब्रांड का इंस्टॉल है, कितना जीबी का इंस्टॉल है, ये इसलिए ज़रूरी हो जाता है कि यदि आप जो है डिस्प्ले प्रॉब्लम को फिक्स कर रहे हैं तो उस टाइम आपको जानना ज़रूरी होगा कि आपके कंप्यूटर में कौन सा ग्राफिक्स लगा हुआ है, कौन सा ब्रांड का लगा हुआ है, जैसे कि एम डी का लगा हुआ है, AMD Ryzen का, या फिर इंटेल का, या फिर Nvidia का, कौन सा लगा हुआ है, तो आपको ये जानना ज़रूरी हो जाएगा। तो इस रन कमांड की मदद से आप जो है बहुत ही आसानी से जिस तरह मैंने बताया इस तरह चेक कर सकते हैं कि कौन सा ब्रांड का है, सारा डिटेल यहाँ पे खुल के सामने आ जाएगा। यदि आपका सेकेंडरी भी लगा हुआ रहेगा, सेकेंडरी ग्राफिक्स, तो यहाँ पे डिस्प्ले के बगल में यहाँ पे आपको और भी एक देखने के लिए मिलेगा रेंडर करके, ठीक है, वहाँ पे क्लिक कर देंगे तो सेकेंडरी वाला डिटेल भी खुल जाएगा। मेरा में केवल एक ही लगा हुआ है प्राइमरी, इसलिए यहाँ पे रे-, रेंडर वाला ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। यदि पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। छोटी सी जानकारी थी, मुझे लगा कि आपके साथ शेयर करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Jai Hind Dosto.